हाई गाइज हम लोग देख रहे है query set API जिसमें हम लोग ने इससे पहले देखा था वैसे method जो की query set return करते थे वह कुछ operator भी हमने देखे थे अब बार यह है query set API में वैसे methods को देखने की जो की return नहीं करते है एक नया query set यह method हमने पहले भी देखा हुआ है retrieving a single object जिसके लिए हम लोग यूज करते है get method it returns one single object if there is no result match it will raise does not exist exception if more than one item matches the get query it will raise multiple objects return तो अगर कोई return नहीं करेगा तो does not exist exception raise करेगा अगर एक से अधीक return कर देता है उस case में यह multiple objects return करेगा exception और इसरी पर एक करेगा तो simply आपको आपका output मिल जाएगा example के तोरप पर student.objects.get pk equal one लिगा हमने चुकिए हमने primary की use किया हुआ तो primary की हर एक field के लिए हर एक row के लिए unique होता है तो हमें एक ही object return मिलेगा तो इस case में हमें another does not exist exception मिलेगा और नहीं हमें मिलेगा multiple objects return का does not exist exception कब हमें मिल सकता है जब कोई result match नहीं करेगा यानि कि pk equal आपने ऐसा value दे दिया जिसका data हमारे table में नहीं है pk तो होगा primary key तो है जिसको हम समझ सकते हैं कि वह unique होगा बट वर्ड primary की हमारे table में है ही नहीं हो सकता है कि हमने इसको delete कर दिया हो तो हमारा 2,3,4,5 हो टेकिन 1 ना हो तो इस case में हमें does not exist exception मिलेगा चले इसको quickly देखते हैं और इसको समझते हैं कि यह हमें क्या return करके देता आगे बढ़ने से पहले एक नया project create करना है js97 हमने बिचले बार 96 में देखा था इस बार 97 में हम लोग चले आए हैं copy paste में बहद बहुत कुछ करना पड़ेगा because एक पी इसको पूरा copy paste करना है साथ में यह database का हमें हमारे पास जो file है db.escalate3 यह भी हमें copy paste करना है अगर हमको इसको नहीं करेंगे इस db.escalate3 को तो हमें data फिर से लिखना पड़ेगा table में जो कि मैं चाहता नहीं तो इन दोनों को मैंने select किया इन दोनों को copy किया और यहां पर simply कर दोंगा paste और बस आपको आना है अपने certificate file में और यहां पर इनको इसको लिख देना क्या है school बस इतना क यहां से यहां तका copy किया और यहां पर बस पेस्ट कर दिया ओकी तो यह हमारा एकदम डिट्टो हो गया क्या gs96 के जैसा बस हमने बस इसका नाम चेंज कर दिया gs97 और कुछ internal changes हुई है setting.py file में जैसे यहां gs97 लिखखा हुआ है तो यह सारे कुछ internal changes होती है और इसी internal changes के तो यह से हम लोग directly copy paste करके उसको folder को rename करके नहीं लिख सकते हैं हमें project create इस तरीके से करना ही पड़ता है तो अभी हमारा यह same to same यह जैसे था वैसे ही है बढ़ हमें कुछ change करनी पड़ेगी for example यह हमें query set return नहीं मिलेगा यानि कि single object मिलेगा जब भी तो हमारा इसमें जो template file है यह वाला यह for loop में लगा हुआ for loop यानि की multiple हमारा आएगा पर यह multiple नहीं आ रहा सिप single आ रहा तो for loop के यहां आ सकता हमें नहीं है तो यह for हमें यहां से हटाना है यह for हमने हटा दिया वरना मैं error मिल जाता हूँ तो हमने यह एक काम किया template में ध्यान रखिएगा जो जो मैं कर रहा हूं वह सारा काम तो यह हमने काम किया टेंप्लेट में उसके बाद व्यूस रट प्याई फाइल में यह सब कुछ बिल्कुल भी हमें नहीं चाहिए तो यहां से आपको यहां तक का पूरा का पूरा हटा देना है यह हम लोग चलाएं सिर्फ इतना सा कोड हमने लिखा हुआ है और कुछ बिलीब हमें क्यों की यहां आसकता नहीं पड़ेगी अगर पड़ेगी तो वापस से ले आएंगे प्लस हमें सिर्फ एक टेवल से हमारा काम हो जाएगा यहां टीचर की भी हमारा आसकता नहीं यह जरुत पड़ेगी तो वापस से लिख लेंगे धियान रहे की हमारी हमेरा teacher use नहीं कर रहे हैं मगर फिर भी हमारे models.prive file में teacher यह table यहाँ पर रहेगा और admin.prive file में भी हमेरा teacher का admin class रहेगा और हमारा जो database में data application मतलब admin application होगा वहाँ भी teacher का data रहेगा क्यों रहेगा हमेरा या लोग यूस कर रहे हुर भी इसका simple सा एक reason है कि हमने just because पुरा copy paste कर लिया यहाँ पर इसी वज़े से हमें यह रखना है वरना इधर उदर से error मिलता रहेगा हमें तो रहने देते हैं even हम लोग इसको use नहीं करेंगे मगर फिर इसको रहने देते हैं तो सब कुछ save कर दीजिए एड्मिन का कोई काम नहीं है यहें हमारा कुछ भी नहीं मॉडल हमारा कुछ भी नहीं हमें make-migration होगा कुछ भी नहीं करना है बडra safe side में रहने केез각 हम लूग करेंगे cd में चलते हैं cd में चलने के बाद gds-97 यहां make migration करेंगे, अलाकि इससे कुछ हमारा होगा नहीं, make migration कोई change detect नहीं होगा, और migrate कर देते हैं, migrate तो कोई भी detect हमें नहीं हो रहा है, क्योंकि हमारा सब कुछ किया हुआ है, इस SQL के file में, simply क्या करना है, हमें यहां super user भी create नहीं करना पड़ेगा, directly हम लोग server run कर देते हैं, admin, यहां पर हमें admin, पुराना वाला चुथाव, admin, admin, login में क्लिक क्या लेकि हमें student मिल गया, सारा data के साथ, और हमें teacher भी मिल गया, सारा data के साथ, तो बस यह मुझे ना करना पड़े, इसलिए मैंने यह database वाला file को भी paste किया, वरन्ना मैं फिर से बनाता, और इसमें, मैं यह व पड़ा है, कोई issue नहीं है हमारा, रहे एक्ष्रा तो पड़ा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं, अभी main मुद्धे में आते हैं, जो कि हमारा get है, अगर आपको कोई एक specific data चाहिए, एक single object चाहिए, तब get का use करेंगे, यह useful method है हमार, तो student data मैंने यह लिखा, equal student table में से objects get, और य student table में जिसका primary key, यह PK मतलब primary key होता है, यह पहले से defined app को PK ही लिखना है, कुछ और नहीं लिखना है, जिसका यह primary key 1 होगा, वह data चलाएगा student data में, आप student data को pass करेंगे, यहाँ पर, इस template file में, इस template file से यहाँ पर यह view हो जाएगा, एक एक करके, table के form में, इसके मैंने save किया, save करने के बाद, इसको करते हैं, run, तो यहाँ पर देखिए, यह हमें एक error दे रहा है, यह कहरा है कि query property, अब आप यहाँ use नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यह use होता है, सिर्फ query set के साथ, और हमें यह query set नहीं मिल रहा, बलगी कि सिर्फ एक object मिल रहा, तो अब इसका कोई काम नही है, ओके जी, तो हमने इसको save कर दिया, save करने के बाद, वापस से refresh करते हैं, वापस से refresh किया, तो हमें एक और problem यहाँ पर face करने को मिल रहा है, कि हम लोगों यहाँ student data, pass किया students नाम से, अब अब अगर आप template में जाकर देखेंगे, तो हमने यहाँ सिर्प students लिखा, तो students कीजिए, या फिर आप simply, यहाँ पर आकर इसको student कर दीजिए, students करने के बजाए, यहाँ वाट करना जाना easy है हमारे लिए, तो मैंने यही बज़ कर दिया, और हम लोग simply इसको refresh करेंगे, तो हमें एक जिसकी भी pk1 है, उसका data देखने को मिलता है, sonam का pk1 होगा, मैं आपको identify करने के बजाए, id से भी कर सकते हैं, बस uniquely एक single record identify होना जाए, अगर multiple हो जाएगा तो फिर हमें exception मिल जाएगा, id equal 1 यानि कि जिसकी id 1 है, वाट data हमें चाहिए, तो हमें id 1 sonam किये, तो हमें sonam यहाँ पर मिल जाएगा, sonam का अगर id से अगर कोई और होता, for example, अगर मैं लिख देखता हूँ, देखिए, get name equal रोहित, और मैंने इसको save किया, save करने के बाद मैं इसको refresh करता हूँ, मुझे रोहित का data मिल जाता है, even name ऐसा column नहीं है, जो कि uniquely identify कर सके किसी row को, यानि कि हर एक row को uniquely identify करे, name ऐसा column नहीं है, मगर इस data को आप देखेंगे, तो आपको पता हो ही, तो सिर्फ एक जगा पर है, इसी वहीं से हमें सिर्फ एक object ही return होकर मिलेगा, जो हमारे इस condition को satisfy करता है, और हमें यहाँ पर data दिखाई देता है, बट यहीं पर अगर हम लोग लिख देते हैं, अली को, तो अली दो जगा पर है, इस case में हमें यह exception देदेगा, दिखें यहाँ पर अली, सेव किया, सेव करने के बाद, अगर आप इसको रिफ्रेस करेंगे, तो यहाँ पर आपको exception दिखा देगा, multiple objects returned, अली दो जगा है, यहाँ पर भी अली है, और यहाँ पर भी अली है, तो इसको पताने चलेगा कि कौन सा object है, तो इसको मिल रहा है multiple, इसे सब आपको यह exception देखने को मिला, so basically कहने का मतलब यह है, कि जब भी आप get use करें, तो यहाँ पर वैसे field का use करें, जो कि uniquely identify करें हर एक raw को, for example, कोई p की हो सकता है, primary की हो सकता है, या फिर अगर कोई unique, हर column का unique, जैसे हमारे इस table में देखेंगे, तो unique हमारे क्या है, role number, role number को भी हम एक raw को uniquely identify करता है, यह से concept SQL के हैं, बट मैं यहाँ आपको बता रहा हूँ, ओके तो यह तो हमारे हो गया, get वाला काम खतम, बाकी आगे देखते हैं कि हमारे पास और क्या-क्या हमें सीखने को मिलता है, इस query set API से, next method है हमारा first method, it returns the first object matched by the query set, और none if there is no matching object, if the query set has no ordering defined, then the query set is automatically ordered by the primary key, example इसका student data, equal student.object.first, इसके लाब आप order करके भी लिख सकते हैं, आपने पहरे name से order किया, then first choose कीजिए, तो वैसा भी आप कर सकते हैं, तो इसको मैं आपको quickly दिखाता हूँ पहले, तो इसको मैं को भी paste करता हूँ एक बार, और यहाँ पर हम लोग देखेंगे बस आपको यहाँ get की जगह पर यहाँ use करना है, first method, और यहाँ पर आपको लिखना है, कुछ भी नहीं, तो मैंने इसको कर दिया, save, और हमारा जो table है, यह body fault इसको order करेगा, primary key से, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, वैसे ही हमारा यह order हो जाएगा, जैसे हमारा यहाँ पर यह है, और इसको मैंने refresh किया, तो जैसे हमारा first होगा, वह हमें दिखाई देता है, आप order करके भी कर सकते हैं, कि मैं अगर name को order करूँ तो A, उपर में चलाएगा, capital A, उपर में चलाएगा, फिर first करूँगा, तो early हमें, यह जो भी उपर में रहेगा, वह हमें, first में रहेगा, वह हमें सीखा हुआ है, तो यहां पर आप combine कर सकते हैं, order by name, हमने पहले name से order किया, फिर इसमें से first को निकाल कर तो student data में डाल दो, फिर वह हमें template में दिखाई देगा, तो पहले यह order करेगा, order करने के बाद जो हमारा result हैगा, उसमें से first होगा, वह हमें student data में मिलेगा, वह हमें template मे मिलेगा, मैंने इसको किया refresh, तो हमें आफरीन मिल रहागा, हमारा आफरीन है, देखें, यहां में order अगर आपको करके दिखाऊं, तो पहले भी sonom दिखाई दे रहा है, फिर इसको हम लोग order करेंगे, आफरीन आपको ऊपर में दिखाई देगा, ओकी जी, इसी वाशे हमें यह first में आफरीन दिखाई दे रहे है, अली इसके नीचे है, वो जैसे order करने का dictionary में आप देखते होंगे, किस तरी के से words सारे order किये हो रहते हैं, उसी को यह follow करते हुए, यहां पर आपको दिखाई देता है, तो यह हो गया हमारा first का, next method है हमारा last method, तो it returns the last object matched by the query set or none if there is no matching object if the query set has no ordering defined then the query set is automatically ordered by the primary key, तो same way से first है वैसे ही है, बस यह first देता है और यह आपको last देगा, तो एक symbols आपको दिखा देता हूँ, यह first वाला मैंने copy किया, copy करने के बाद यहां पर paste कर देता हूँ मैं, और यहां पर बस first की जगह पर last कर देता है, उसको मैंने save किया, comment से यह बाद जो last में हमारा होगा, वा आपको देखने को मिलेगा, last में हमारा अंकुर था, तो हमें last वाला देखने को मिल रहा है, तो यह first और last में हमारा difference है, the next है हमारा latest, it returns the latest object in the table based on the given field, तो जो भी latest होगा वा ही return करेगा, student underscore data, student dot object dot latest और past date हमने लिखा, जो भी latest होगा वा ह भी पेश कर सकते हैं, और उपर वाले को comment हमारी, और नीचे वाले में यहाँ पर आपको last की जगह पर latest लिखना है, latest मोबाइल कुण सा है, latest मोबाइल कुण सा है, हम लोग करते रहते हैं, तो यह हमारा latest होई meaning है, past date यहाँ पर लिखता हूँ मैं, तो आपको ज़्याद अच देखें इसको, तो latest date हमारा क्या है, 2 June का है, देखिए बाकी सब इससे पीछे होगा, अगर मैं एक data नया जहाँ insert करता हूँ, नया data जहाँ insert करता हूँ, अमार और इसका 112 और city गारो और marks होजाएगा, इसका 60 इसका date हम लोग इदम latest रखेंगे, 3 तारीक का, 4 तारीक का, 4 June क और मैंने इसको सेव कि तो, अभी हमारा ये सबसे लेटियस्ट में है अमन. जोकी 4 जोन है 4 जोन onwards से बागी सब पीछे है। impressed हम्हें गजान जोन देख रहें ये इसी पासदेट में ऐसे तो अभीहँ में हमारे ये 4 जोन डेता वो भी हमें लेटेस्ट वाले में दिखाई देगा, यानि कि इस लेटेस्ट मेथट से दिखाई देगा, the next मेथट है हमारा earliest, it returns the earliest object in the table based on the given field, example, कुछ इस तरीके से बस latest जैसे था, वैसे हमें बस earliest यहां पर लिखना है, और डेट इसको बता देना है, तो यह बताएगा कि earliest वाला कौन सा हमारा data है, तो इसी को copy paste मारता हूं मैं, और उपर वाले को comment कर देंगे, और नीचे वाले में बस यहां पर आपको earliest कर देना, तो earliest में लिख दिया, earliest past date में से earliest कौन सा है, what data में return होकर मिलेगा, और हमें देखने को मिलेगा webpage में, तो इसको मैं रीफ्रेस किया, तो देखिए हमें 2 April का earliest वाला data है, तो यह देखने को मिलता है, देखिए 2 April से पूराना यहां कोई भी नहीं है, एक निया data insert करता हूं, यहां नाम रखेंगे हम लोग, सनम, बस सोनम ही दिमाग में चलता रहता है मेरे, नया नाम सुझते हैं कुछ, सुमित, सुमित लिखता हूं मैं, रोल नंबर इसका 113, सिटी इसका राची, और मार्क से इसका 70, और डेट हम लोग 2 April, देखिए हमारा 2 April का दिख रहा था, और 2 April से पहले का देते हैं, अरली का देते हैं, तो मार्च में डाल दिया, मैंने मार्च 5 का, सेव किया, वह देखिए, यह मार्च 5 का, मार्च 5 से पुराना यहां कोई नहीं होगा, और हम लोग रिफ्रेस कर रहेंगे, तो हमें मार्च 5 का देखने को मिलेगा, कि तो सबसे पुराना जो होगा, वाट इट आप को मिलेगा, अरलियस्ट से, वह सबसे नया जो होगा, वाट इट आप को मिलेगा, लेट इस्ट से, next method हमारा exist है, it turns true if the query set contains any result, and false if not, this tries to perform the query in the simplest and fastest way possible, but it does execute nearly the same query as a normal query set query, example के तोर पर, देखे, पहले हमने all निकाला, सारा data पहले हमने निकाला, फिर हम उस data में से देख रहे हैं, जो हमरा data set आया, नहीं के query set जाया, वा exist करता या नहीं करता है, अगर करेगा, तो true करेगा, अगर नहीं तो हमें false मिलेगा, हमरे पास जो query set है, उसमें कोई result है या नहीं है, वो हम लोग चेक कर सकते हैं, query exist का use करेगा, अगर उसमें result है, तो हमें true मिलेगा, अगर नहीं है, तो false मिलेगा, तो इसको मैंने कर देख comment, और हम लोग नीचे चल आते हैं, यह जो हैं इतना बड़ा, इसको नीचे कर देखे हैं, इससे मैं कोई खास काम नहीं हा रहा, यह लोग student data है, हम प्रिंट कर रहे हैं, यह आप आप को single single object देखाई देएगा, वैसे, और आप देखना चाहते हैं, dot all, तो जितना भी data होगा, जितना में result होगा, query set जो भी होगा, हम रा student data में चलाएगा, फिर हम लोग यहाँ पर simply print करेंगे, print student data dot exist, अगर exist करता है, इस query set में results हैं, तो यह print करके हमें देखा true, तो मैंने इसको किया save, सेव करने के बाद इसको refresh करते हैं, यहाँ तो कुछ भी दिखाए नहीं देगा, बट print में अगर इसमें कोई data होगा, यानि इसमें कोई result है, तो हमें यह true मिलेगा, चुकि इसमें है, तो हमें true ही मिलने वाला है, देखे true मिल रहा है, और यह query set return कर रहा है, तो हमें query set यहाँ पर print होकर मिल रहा है, इस student data में से, यह all query set return करता है, तो इस विए चेक कर सकते हैं, कि जो आप पर पास return आ रहा है, उसमें result है, यानि अगर result है, तो ही यह काम हो, और नहां ना हो, उस तरीके का perform आप कर सकते हैं, तो यह print वाला जो है, बंदा, इन दोनों को मैं कर देता हूं comment, तो साथ मैं आपको single object का दिखाता हूं, चेक करके तो हमने all का देखा, तो single object का देखिया, यहीं से दिखाता हूं, इसी को copy कर लेंगा, इसको नहीं करते हैं, यह one data, one data मैंने लिखा, आप कुछ भी लिख सकते हैं, student.objects.get पके equal, हमने one लिख दिया, तो अगर यहां से get होकर, हमारे पास result आ रहा है, one data में, तो हमें two return मिलेगा, उसको चेक कर सकते हैं, कैसे चेक करेंगा, पूरा code क्या हमें लिखना है, उसके लिखना पड़ेगा, पहले दिखिए, student, हमें जड़ पड़ेगी इसकी, तो मैं इसको वापस से कर देता हूँ, student data, print लिख देता हैं, print, हमारे लिख कर रहे हैं, student data, पूरा लिख लिख लेता हूँ, पूरा लिख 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 वह exist करता है देखे true मिलना है तो बस ये check करने का तरीका है अब check करना चाहते हैं तो कर सकते हैं अब इसको करते हैं comment इसका कोई खास इस्तमाल नहीं है हमारा कुछ और method ये methods से ज़्यदा तर आप कह सकते हैं कि CRUD से रिल्टेड है यानि create, delete, update, read, read तो हम लोग जानते हैं all हमने get देखा, all देखा, get देखा तो वह सारी चीत है ये create करना आपको सिखाएंगे कि आप manually हमपर methods का use करके कैसे data create कर सकते हैं मतलर data insert कर सकते हैं table में आप data update कर सकते हैं वह सारी चीत आपको देखने को मिलेगे उस से लिटर जो methods है वह आपको यह आपर देखने को मिलेगे तो पहला method है हमारा create a convenience method for creating an object and saving it all in one step तो एक ही step में create कर लेना और इसको save कर देना generally हम लोग क्या करते हैं हम लोग इस तरीके से पहले एक object बनाते हैं यह data हमारा है हमें student table में रखना है यह data हमने इसका object बनाया एक जिसमें name है field जिसका हमने value दिया समीर फिर role एक field जिसका हमने value दिया 112 फिर city है marks है यह जो भी column है हमारा table में उसके according हमने यह पर data लिख दिया और यह data हमारा student table से belong करता था तो उसका हमने एक object बना लिया s अब सिर्फ इससे हमारा object बना है अब यह data हमारा save table में उसके लिए हमें करना पड़ता है s.save false underscore insert equal true नहीं भी लिखते हैं तो भी हमारा काम हो जाता है अब से सिर्फ इससे बसे लिखते है s.size तो हमारा data save हो जाता है हमाटे हमारे table में जा कर यह हमने देखा हुआ है बहुत पहले save method बस data हम लोग कहां से लेते थे यूजर से लेते थे बट यहां पर data हमने दे दिया हूआ है तो save method का use करके आप save करते थे हैं इस तरीके सब्सक्राइब बनाया पहले फिर हमने save method का use किया और हमारा data save हो जाता है लेकिन create method अगर आप use करते हैं तो आपको यह दो line करने का सकता नहीं पड़ता है अब एक single line में इस तरीके से create और save दोनों काम कर सकते हैं तो student.objects.create लिखना है और यहाँ पर keyword argument देना है keyword value के तोर पर keyword और value की और value के pair में आपको यहाँ पर सारा data लिखना है और यह आपका create और save दोनों ही हो जाएगा एक single line में तो मैं आपको करके दिखाता हूं यह easily समझ महाएगा बहुत simple सा concept है student data लिखिए equal student table में करना है तो student objects.create और यहाँ पर simply नाम लिखते जालिए जो भी column है उसके according आपको यह पर values देना है तो मेरा एक समीर में लिख दिया फिर हमारा एक है roll रोल अब आपको ध्यान से देना है विकाज यह unique है हमारा पहले से कितना तक है यह देख ले दें एक बार 113 तक है तो आप 113 के अलावा 114 दे सकते हैं फिर जो भी देना चाहिए बट वहाँ जो मौज़द है वह नहीं देना है बुकारो यह पिर जो भी फिर छोड़ा हो आपने की नल उसमें आ सकता है उस फिल्ड में तो फिर आप उसको खाली छोड़ सकते हैं उसमें नल चलाएगा यह फिर अगर हमने डिफॉल्ट छोड़ा हुआ है तो डिफॉल्ट चलाएगा लेकिन अगर not null है तो फिर उस फिल्ड आपको value देना पड़े पहले year आपको देना है 2020 then month then date यह हमने दे दिया तो बस इससे हमारा create भी हो जाएगा और हमारा save भी हो जाएगा अभी मैंने इसको save किया और समीर नाम का देख लीजिए कोई भी हमारे यहां पर हमारे पास कोई record नहीं है last record हमारा 13 id के साथ है id आपको यहां पर नहीं देना ह वह auto generate होता है बसमें इसको refresh करना है जो आप ने create किया और save किया वह आपको return होकर यहां पर देखने को मिल जाता है साथ में अगर आप यहां पर देखेंगे तो समीर हमारा एक record यहां पर save हो गया है database में ओके जी तो यह था हमारा create का funda इसका आप use कर सकते हैं यह हम लोग अंगर में बसका इसका सकते हैं next method है हमारा get underscore or underscore create method default equal none keyword argument देते हैं आप a convenience method for looking up an object with the given keyword argument may be empty if model has default or all fields creating one if necessary it returns a tuple of object create where object is the retrieved or created object and created is a boolean specifying whether a new object was created अगर नया object create होगा तो created में true value आएगा अगर नया object create नहीं होगा तो उसके इसमें false आएगा नया object कब create होगा जब यह data पहले से मौजूद ना हो देखें get और create अगर get हो रहा तो get कर लो या फिर get नहीं होदा तो इसको create कर जानी कि पहले से अगर नहीं है तो उसक ले लो example इस तरीके से लिखना है student underscore data comma created equal student.objects.get underscore or underscore create name हमने samir role जोगी data देना वह data आप देंगे साथ में आप print करके देख सकते हैं कि आपका data create हुआ है मतलो नहीं object या फिर नहीं उसके लिए आप यह प्रिंट कर सकते हैं created को तो example में दिखाता हूँ तो इस पूरे को मैं copy paste कर रहा हूँ एक बार यह मैंने copy paste कर लिया और उसको उपर वाले को comment करते हैं सेम यही रहेगा बस यहां पर हमें करना है get or underscore or underscore create get student data student object get or create और हम यहां पर simply क्या करेंगे पता है name equal samir लिखा हमने role equal हमने एक सुचा ओधा लिखा हुआ है city हमने बुकारों दिया हुआ हुआ है marks 60 और same data यानि कि जो हमने create किया था वही हम लोग यहां पर लिखते हैं इस case में क्या होगा यह हमारा पहले से module थे तो हमें get होकर मिल जाएगा यह create नहीं होगा बलकि get होगा तो student data में चलाएगा हुआ आप यहां पर इसको दो चीजे return करता है कि आप यहां पर इस तरी कर से लिख सकते हैं यह python का concept है पहला जो return होगा वाइस में चलाएगा और दुसरा जो return होगा वाइस में चलाएगा पहला return होगा कि क्या हमारा get हुआ यह पर जो हमारे get create हुआ हुआ और दूसरा हमारे return होगा कि create हुआ है या नहीं अगर create हुआ सकते हैं तो true आएगा created में created की जगा आप कुछ भी लिख सकते हैं अब create नहीं होता तो हमें इसके जगा पर false टेखने को मिलेगा जिसको मैं print करके देखना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर लिखूँगा print create इसको मैंने save किया save करने के बाद इसको refresh करते हैं तो देखिए यह हमें मिल रहा है क्या get होकर मिल रहा है यह पहले से create है तो यह create नहीं कर रहा हुआ है get कर रहा है अगर create होता तो created में true आता तो टर्मिनल में हमने print किया हुआ देखिए टर्मिनल में आपको यह false दिखाई देगा टर्मिनल में हमारा यह false में दिखाई देगा वही पर अगर हम इसका data change कर देते हैं for example अगर मैं data change कर दो समीर की जगह पर मैं लिख देता हूँ अनिशा अनिशा मैंने लिखका ठीक है अनिशा का रोल नमबर 15 कर देते हैं cities करें देते हैं सेम मार्क सेमने देते हैं और date भी सेमने देते हैं no issue तो यह मिलेगा नहीं तो यह क्या करेगा यह create हो जाएगा save क्या है मैंने इसको save करने के बाद refresh करते हैं देखिए अनिशा create हो गई और यहां पर created में इस वर चुके create हो रहा है तो created में आपको true देखने को मिलेगा तो इसमें terminal में आकर देखिए यहां पर true देखने को मिलेगा ओके तो इसका simply सब मेरा पढ़ेंगे तो को पता चल लाएगा get और create अगर है तो get कर लो और नहीं है देखिए तो create कर दो यह वाला object के साथ data के साथ okay यह simple concept था हमारा next method है हमारा update method तो perform an SQL update query for the specified field and returns the number of rows matched which may not be equal to the number of rows updated if some rows already have the new value example इसका देखिए student data लिखा मैंने student.objects.filter id equal 12 पहले filter कर लिया हमने data को जिस data की id 12 है उस data को पहले मैंने filter किया मैं निकाला फिर उसमें मैं update कर रहा हूं उस field में जो भी name लिखा होगा value वह हटा कर कभीर कर देना है जो भी marks लिखा होगा value उसको हटा कर 80 कर देना है तो इस तर example मैंने लिखा filter marks equal 60 यानि कि जिस student का marks 60 है उन सब को पकड़ो और उन सब के city को pass कर दो उन सब के city में जो भी value हो उसको हटा कर pass वहाँ पर city का value चेंज कर देना तो इस तेक से multiple भी update कर सकते हैं अभी कुछ लोग क्या करते हैं इसको use करते हैं get के साथ student.objects.get id equal 12 देखने में यह लगता है कि हाँ बिल्कुल सही है get कर लो id जिसका 12 है उसको एक unique data मिल जाएगा और फिर उसका नाम चेंज करके कबीर कर दो उसका marks चेंज करके 80 कर दो देखने में पढ़ने में बिल्कुल अच्छा लगता है और valid लगता है बट यह invalid है क्यो invalid है because update method query set पे लगता है object पर नीचे वाला सबसे नीचे चाप देख रहे हैं जिसमें हमने get लगा हुआ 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 अगर आप लिखेंगे तो आपको error मिलेगा जो भी आपके table का नाम होगा हमारे case में student तो student student has no attribute या फिर no object इस तरीके का कोई आपको error मिलेगा no attribute update या फिर no object इस तरीके आपको error देखन आपके वाला काम नहीं आने वाला है यही आपको काम आने वाला है दो जो मैपको भी example में दिखाऊंगे अगर आप get use करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके से error देखने को मिलेगा student जो table का नाम होगा वह या फिर no attribute अपडेट ये get का use करके किया गया होगा उस वेसे इसलिए इसको ऐसा error मिला हुआ है अभी हम लोग अपना काम देखते हैं कि update कैसे करेंगे तो हम लोग update करेंगे बारह नंबर में जो हमारा data है उसको एक मिट ज़र में लॉग इन कर लेता हूं हमने गलत data देखा भी यह वारा data हमारा है home जाना है then student देखिए हमारा जो data है 12 नंबर मे अमर और 60 का marks इसको अपडेट करेंगे पहले हम लोग filter के तुरू 12 id वाले को पकड़ेंगे और इसका नाम अपडेट कर देखिए हमार की जगह कबीर और इसका marks 60 के जगह 80 कर देखिए चले दिखाता हूं कैसे इसको करना है पहले यहाँ पर आईए view के अंदर में और और यहाँ पर filter कर लेना है आईए चुकि यूनिक है तो हमें एक यूनिक डेटा ही मिल जाएगा तो आप ultimately get वाला ही काम कर रहें बट आप यहाँ get नहीं यूज़ कर सकते लिफस वह एक object return करता है और object में हमारा यह update method नहीं चलेगा हमारा यह update method चलता है query set में और filter हमारा ए की will return करेगा बट यह query set return करेगा तो क्या करना है name करना है मुझे कभीर और marks करना है जितने भी इसको हटा कर 80 तो मैंने यहाँ पर क्या है मैंने यहाँ पर यह कहा कि पहरे filter कर लो कि id 12 किसका है फिर इसमें update कर तो उसका नाम कभीर और marks 80 इसको save किया है मैंने save करने के बाद अ नाम है आमर और इसका mark से 60 जैसे इसको refresh करके हैं वैसे ही refresh करने के बाद जब आप इसको data को देखिएगा तो यहाँ पर आपको आमर की जगह अब 12 नमर वाले में कभीर और यहां 60 के जगह 80 दिखा जागा या अब हमारा update हो गया यह data हमें यहाँ पर नहीं मिलता विवास update ह करने के बाद यह जो return करता है वचले return करता है कि इसने कितना data कितने फिल्ड अपडेट किया यानि कितने number of rows इसने अपडेट किया वह जो return करता है तो यहाँ पर one किया तो one हमें दिखाए दे रहा है अभी मैं आपको multiple update करके दिखाता हूँ यहाँ एक single किया which is good काम आएग ह हमारे बटे मैं आपको multiple दिखाता हूँ परवाले को comment कर देते हैं नीचे वाला देखिए मैं क्या करता हूँ मैं यहाँ पर ऐसा फिल्ड ले रहा हूँ जो कि मैं multiple return करेंगा तो marks data दिखते हैं यहां से marks जिसका भी marks 70 है 70 बहुतों का है जिसका भी marks 70 है उसको हम उसको city हम लो division कर देना है फिर जिसका भी marks 40 है इसको fail कर देना है जिसका भी marks 80 है उसको जो भी अब देना चाहें होगा कर सकते हैं बट हमारे पस क्यों कि हैं नहीं था हम लोग city को ही use कर लेते हैं इस चीज को देखने के लिए तो code लिखना है हमें कि student objects filter marks 12 यानिकि जिस जिसका भी marks 12 है इसको पहले query set में निकालेंगे लिए अपडेट कर देंगे क्या उसके city में city में पास इसको city change होकर हो जाएगा पास जिसका जिसका भी 70 marks है 12 नहीं 70 जिसका जिसका 70 marks से उन सभी का city change होकर पास हो जाएगा तो मैंने save किया इसको save करने के बाद इसको करते हैं refresh देखिए अभ इसको एक होगा जैसे refresh करते हैं और यहाँ पर इसको refresh करेंगे तो देखिए हमारा इनकिर इसका 70 था यह पास होगी है तो फिर एसके 70 था ये पास होगेँ तो यह पास इसका city pass होग गया तो कितने raw इसे ने अफेक्ट किय है यह आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा चार रोज पर ये काम किया है इसलिए पर चार रटनों का मिलता है तो यह हमारा अपडेट करने का तरीका हो गया next method हमारा update और create है या तो update कर दो या फिर create कर दो अगर पहले से है तो update करो अगर नहीं है तो इसको create करो default none keyword argument लिए था convenience method for updating an object with the given keyword arguments create a new one if necessary the default is a dictionary of filled value where used to update the object the value is default can be callable तो आप जो update करना चाहते है तो default is a dictionary of filled value past used to update the object जो जो update करना है तो माली ची के पहले से मौज़ोदे तो क्या करेगा update करेगा तो जो update करना है वह आप default के अंजर लिखेंगे it returns a tuple of object created if where object is the created or updated object and created is a boolean specifying whether a new object was created created है आपको मिलेगा की आपका नया create हुआ है या नहीं अगर create हुआ है तो true मिलेगा नहीं तो फिर false मिलेगा the update underscore or underscore create method tries to fetch an object from database based on the given keyword argument if a match is found it updates the field passed in the default dictionary तो जो default dictionary में पास करते हैं वह update करतेगा एक्जामपल के तोर पर हमने इस्टोंडेटर लिखा created लिखा equal अपडेट और create लिखा id 14 दिया नेम कॉली दिया और default में हमने name समीर देए अगर यह पहले से मौझओद हो का यहारे कि 14 id वाला बंदा पहले से मौझओद है 14 id वाला और name call ली तो उसका नाम चींच करके समीर कर देगा अगर नहीं है तो उसको create कर देगा चलिए दिखाता हूं example में अपरवाले को copy paste करते हैं और हमें देखना है इसको को पहले comment से हटाता हूँ यहां पर हमें देखना क्या है यहां से यहां तब comment आदेता हूँ हमें देखना है update और update अंडर्सकोर और अंडर्सकोर create और यह keyword arguments अब दीजिए पहले id equal मैं देता हूँ पहले लोग id पर चला देख लेते हैं हमारा data क्या है इसको में refresh करता हूँ change करते हैं समीर को ठीक है तो id 14 और नाम है समीर तो id 14 हमें यहां लिखना है और इसका नाम है समीर तो अगर यह दोनों match कर रहेगा तो data पहले से मौजूद है उस case में जो default में हम लोग दे रहे हैं वह हमेरा update हो जागा यानि कि name हमारा update कर देना name equal हमारा update कर दो कोहली समीर था क्या उसमें क्या लिखा हुआ मुझे याद नहीं है 14 नमबर में देखिए तो समीर लिखा हुआ हमारा यह उल्टा हो गया हमने ppt में लिखा था कि कोहली यहां था समीर यहां था बट कोई नहीं तो अगर id 14 जिसका नाम समीर अगर यह data हमारे पास मौजूद है तो जो default में हमने value दिया वह हमारा update हो जाएगा या नाम change होकर समीर से कोहली हो जाएगा अगर मौजूद नहीं है id 14 और name समीर तो यह हमारा create होगा तो चुकि हमारे पास मौजूद है तो यह हमारा update होने वारा है बाकी हमारे create हो रहा है या नहीं उसको देखने के लिए हम लोग created को यहां पर print कर सकते हैं और यह created हमें लिखना पड़ेगा हमने लिखता हो नहीं है यहां पर created ऐसे लिख देना है तो इससे जो return होग होगा जब हमारे create होगा तो अब अपडेट होगा तो नहीं आएगा हमने इसको save किया save करने के बाद आते हैं आपर देखे हमारे 14 नंबर में समीर है यह हमारे change होकर कहली होने वाला तो मैंने इसको क्या refresh ओक यह चुछी सी mistake होगई हमसे default नहीं यह defaults है actually मैं save किया इसको save करने के बाद वापस से refresh करते हैं यह नाम चीज़ों कर हमें दिखाई भी देरा अब हम लोग हमारा कि क्या ऐसा कॉलम यहां पर है जो कि नल हो सकता है फिर not null अपने क्या दिया हुआ है जैसे हमारा जो यहां रोल है यह हमारा not null नहीं हो सकता यूनिक है तो इसका आपको data देना पड़ेगा तो उस case में जब आप यहां पर create करेंगे उसका data पर हैं mention करना है सिर्फ id और समीर से आप data create नहीं कर सकते हैं यह इस table के लिए because इस table में कुछ ऐसे column है जिनका field required है वहना तो खार हो सकता है और नहीं null हो सकता है और नहीं उसके लिए आपने default दिया हुआ तो यह भी आपको ध्यान में रखना होता है जो आप इसका use करते हैं तो create के लिए तो मुझे उम्मीद है कि मैंने जो कहा हूँ आपको समझ में आगया होगा अभी हम लोग इसको comment कर देते हैं और आगे बढ़ते हैं next method है हमारा bulk create कर सकता है जैसे हम लोग अभी क्या करते है single single create करते हैं अब एक साथ 5 10 15 20 जितना चाहें उतना आप create कर सकते हैं तो जिसके लिए आपको use करना पड़ता है method bulk underscore create इसमें obgs त्यानि को objects जितने हैं आपको create करने के पहले object बना लेजिए वो आपका सब इसके अंदर रहेगा फिर आपको दो यहाँ extra parameters मिलते हैं जो कि सभी database में support नहीं करते हैं आपको आगे आप देखें पढ़ने को मिलेगा आपको इस method inserts the provided list of objects into the database in an efficient manner कम समय में यह insert कर देगा बहुत सरे data आपके लिए the model save method will not be called and the pre save and post save signal will not be sent तो देहान रखना है कि आप जब अब इसका use करेंगे तो यह method को call नहीं करेगा यानिकि save method को call नही नहीं करेगा साथ में pre save और post save signal भी इसमें trigger नहीं होगा तो उस में अगर कोई code आपने लिखा हुआ है तो वह आपका इस method के तुरू trigger नहीं होने वाला है जो signal आपका काम नहीं करेगा it does not work with child models in a multi-table inheritance scenario multi-table inheritance अगर आपने use किया तो उस case में यह आपका काम नहीं करेगा with child models अभा है अभी आपको पता नहीं है कि यह model inheritance का concept में पढ़ा हुआ नहीं है तो यह का line-up को समझ में नहीं आएगा और फिर भी ध्यान में रखिए कि यह multi-table inheritance में काम नहीं करेगा child models में if the model's primary key is an auto field it does not retrieve and set the primary key attribute as save does unless the database backend supports it currently posted as SQL it does not work with many-to-many relationship यह many-to-many relationship यह साथ काम नहीं करेगा आपना भी relationship भी नहीं पढ़ा है पत यह line ध्यान में रखिए it casts obgs and objects to a list which fully evaluated obgs with its generator the cast allows inspecting all objects so that any objects with a manual set primary key can be inserted first the batch size parameter controls how many objects are created in a single query the default is to create all objects in one batch except for SQLite where the default is such that at most 999 variables per query are used on database that supports it is को पढ़ लेजेगा यह theory है बहुत ही easy सा theory आप लिखा एक्जम्पल देखें आप तो पहले obgs के अंदर list बनाना है इसमें सारे objects आप रख दीजिए यह हमारा पहला object होगा यह data रहेगा पर यह दूसरा object जिसमें यह data फिर दिसरा object हमारा यह data और list बनोकर हमने बस bulk create में obgs को डाल दिया बाकि दो parameter हमारे यह useful नहीं है जिसको डाल दिया हमारा bulk create होगा यानकि तीनों के तीनों data हमारे insert हो जाएंगे एक ही query में तो यह expensive नहीं होता यह query हमारा expensive नहीं होगा एक एक करके करने से जितना ज़्यादा समय लगेगा उससे कम समय लगेगा जब इसको bulk में create करेंगे example में दिखाता हूं बस इसी को copy paste करेंगे हलाकि नाम हमें change करना पड़े कि अनिसा हमारा पहले से है तो क्या करना है obgs बनाए equal यह एक list होगा ध्यान रखेगा पहला हमारे यहां पर student और नाम लिखना है सारे fields आपको लिखने पड़ेंगे इसका रोल हम लोग दे देंगे रोल इसका पदा नहीं कितना रोल चल रहा है रोल चल रहा है हमारा 115 115 की जक्यों पर हम लोग कर देंगे 116 और इसके बाद हमारा क्या है city है city equal जो करना चाहिए मैं देता हूं धनबाद फिर marks लिखती है marks equal मैंने देंगे 70 और हमारे यहां पर हो जाएगा पास डेट पास डेट इक्वल हम लोग लिखेंगे आपकी जीगा यह हमारा इदर आग्या पास डेट रोग यहां पर लिखतेंगे दो हचर बीस पांच चाहर यह फिर जो भी आप लिखना चाहिए लिख सकते हैं पांच चाहर लिखते हैं अब इसी तरीके से कुछ और बना लेते हैं जैसे कि हमारे एक और एक और तीन डेटा मैंने बनाया हुआ है नाम में अलग-अलग करना पड़ेगा आतिफ की जगा निक होना चाहिए नीचे वाला 18 हो चाहिए इसका नाम चेंज कर देता हूँ इसका नाम चेंज करके में लुक कर देंगे सोनम नहीं सोनम पहले से है कुमार कर दिया मैंने और सिटी सेम रहेगा डेट होगर आप चेंज करना चाहिए मार्क चेंज कर देता हूँ माक्स चेंज कर देता हूं 50 और यह मैंने कर दिया 30 एक का चेंज कर देता हूं दुकारो और डेट भी चेंज कर देता हूं यह 4 था इसको 7 कर देता हूं और इसको कर देता हूं 9 तो हमने तीन डेटा यहां create तीन डेटा हमने बना तीन आपजेक्ट हमने बनाया हुआ है और यह list of objects है अब इन तीनों को हमें bulk में create करना है कि database में डाल देना है तो बस कुछ नहीं करना है आपको यहां पर लिखना है student student अलागे यह लिखने का सब करना ही है student data equal student dot objects dot bulk underscore create underscore obgjs obgs के जगा आप यहां पर कुछ भी लिख सकते हैं बट्रप को यहां लिखते हैं वह आपको यहां पर लिखने का है यह को save कीजिए सेव करने के बाद hopefully सब ठीक है spelling वगया हमने इसको देखिए अभी हमारे पास last 15 data है अनिसा का जैसे इसको refresh करते हैं आप और यहां पर वापस आएंगे तो यह तीन data आपको मिलेगा आतिफ का साहिल का और कुमार का तीन data हमें ना हैंसे डोकर में तो यह एक query में समझे जी कि एक पलक जपकते ही तीनों हमारा हो गया तो यह ज़्यदा efficient है तो bulk create कैसे करना है ऐसे करना है clear जी करता हूं comment और वापस आते हैं देखतें next concept क्या है हमारा next concept है हमारा bulk में update करने का तो इसमें objs देते हैं field देते हैं batch size देते हैं this method efficiently update the given field on the provided model instance generally with one query reset.update is used to save the changes so this is more efficient than iterating through the list of models and calling save on each of them you cannot update the models primary key primary key models के primary key का update नहीं का सकते हैं each model's save method isn't called and the pre-save and post-signal aren't sent यह दे हमें रखना है if updating a large number of columns in a large number of rows the scale generate can be very large avoid this by specifying a suitable batch size updating field defined on multiple table inheritance ancestor will incur an extra query per ancestor if objs content duplicates only the first one is updated यह important यह धन्मरक्की का the batch size parameter controls how many objects are saved in single query the batch size control करता है कि कितना save होना चाहिए एक single query में the default is to update all objects in one batch except for SQLite and Oracle which have restriction on the number of variables used in a query example देखिए पहले हमें सारा data पहले निकाला all student का data फिर हमने all student में से stream में डाला फिर उसमें बहल सीटी में डाल दिया और वहीं सारा हमारा update हो जाएगा देखिएगा example में तो easily समझ माएगा यह फूरा concept तो यहां से नीचे आते हैं पहले हमें क्या करना है पहले हमें all student data निकालना है audition data हमने निकालना है student.objects.all लेकर अब इसमें से हम लोग क्या करेंगे कि हर एक के अंदर four लगाना है four stu in all student data तो all student data में से पहला हमारा जाएगा stu और उसमें से हम लोग stu.city को target करेंगे और इसमें हम लोग डाल देंगे bell को cut के अंदर में लिखना है यह हमारा string है यह सिर्फ हम लोग assign कर रहा है यह update हो हमारे database में उसके लिए हमें bulk update के यूज करना पड़ेगा because यह बहुत सारे city में करेगा यानि कि सभी में देखिए all student data में बहुत सारा data है sonam का है राहूल का है सभी का data तो उन सभी के city में जाएगा एक एक करके उन्हें bell रखेगा सभी के city में जाएगा bell रखेगा अब इसको update भी करवाना है ताकि database में हमारा reflect हो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे bulk update का यूज करेंगा कि वो bulk में हमारा changes होगा इसी वजह से यहां पर आना है और आपको लिखना है student data equal student.objects.bulk update क्या update करना है हमें update करना है all student में city column को तो बस इतना लिखना है save कीजिए और बस इतना ही करना है bulk update करना है all student data city को जिसमें हमने यह value डाल होगा है bell तो सभी का जो city होगा change होकर हो जाएगा bell जोकि हमारे लिए बहुत बूरा होगा प्रिकोस में फिर से दोवार से change करना पड़ सकता है और फिर भी देख लेते हैं जब करना ही है तो फिर डरना क्या है इसको हम लोगा refresh करेंगे और यहां पर आकर refresh करेंगे तो देखें सब का bell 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 सब एक साथ हमारा change हुआ है आप दोबारा से change करना चाहें आपका सकते हैं मैं change करता हूँ इसको धनबाद से धनबाद हो जाएगा सब ही का change क्या हो जाएगा धनबाद यहाँ इसक talented करना है Is best कर देखे सब का धनुमाद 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 तो यह है buck अब्देट करने का तरीका और यह बहुत सारी तरीके में अबको कुछ चीजें नारो इसको अब फ़ Kerry से यूर्ज कर पाएंड अभी हम लोग आगे इसके में क्या कॉन्सेट चैनल है can देते हैं, it takes a list of field values, id list and the field name for those values and returns a dictionary mapping each value to an instance of the object with the given field value, if id list isn't provided, all objects in the query set are returned, field name must be a unique field and it defaults to the primary key, example हमने पहले बल्क में data हमने लिया 1 और 2 का, तो हम लिए अगर 1 और 2 का मतलब 1 का जो हो जिसे हमारा 1 और 2 है, तो जो पहले होगा वह हमें मिल जाएगा दूसरा वाला दूसरा वाला भी मिल जाएगा, या पहला और दूसरा वाले का भी नेम के जगह पर आप id लिखे, city लिखे, आपको data मिलता चाहएगा, आप दूसरे वाले का चाहत दे हैं तो square bracket अंदर टू लिखे, to.name तो आपको दूसरे वाले का data मिलेगा, अगर आप कुछ भी नहीं देते हैं, bulk में आपकोने square bracket अंदर कुछ भी नहीं दे आने के blank list आपने लिखावा है तो उस case में आपको पूरा का पूरा मिल जाएगा, मैं आपको दिखाऊँगा, इसमें print करक आपके तो आपको ज्यादा बहतर तरी case समझ में आएगा, तो हमें क्या करना है, student underscore data लिखना है, और यहाँ पर आपको लिखना है student dot objects और bulk में data निकालना है, तो यहाँ पर हमें लिखना है dot in bulk और यहाँ पर आपको लिखना होता है list जिसमें हम लोग कर रहे है, primary key यहाँ प print करूँ, और student underscore data लिखाँ जो हमें मिल ही जाएगा, तो यहाँ लिखनी कहा सकता है नहीं, इसको यहाँ से मैं आठा देता हूँ, यहाँ रहने देते हैं, अभी के लिए मैं इसको क्या करता हूँ, cut कर देता हूँ, save करते हैं, और save करने के वाद इसको refresh करते हैं, देखिए म नीचे, नीचे, कितना नीचे हो गया है, ना देखिए हमें एक dictionary के रूप में यहाँ पर मिल रहा है, one key में यह वला object है, और दूसरे key में यह वला object है, तो इस key का use करके, यानि कि अगर आप two लिखेंगे, तो आपको यह पूरा मिल जाएगा, अगर आप one लिखेंगे, तो यह object को आपको मिल जाएगा, फिर आप इस तरी किसे access करते हैं, वैसा आप access कर सकते हैं, मतलब, अगर मैं यहाँ पर लिखेंगे दूँ one, और मैं इसको print करूँ, मतलब इसको run करूँ वापस से, यह refresh किया, तो यहाँ पर अब terminal में देखिए इसको, यहाँ पर आपको देख करना है, तो मुझे पता है पहले से कि वह एक property name है, इस object में तो मैंने लिख दिया, तो मैंने इसको save किया, save करने के बाद मैं refresh करूँ, तो इसका जो one में जो name होगा sonam, वहाँ मैं यहाँ पर terminal में देखने को मिलेगा, देखिए sonam, इस तरीके से मैंने two को भी extract किया, two को भी refresh करता हूँ, और terminal में यहाँ पर देखिए, आपको रावल देखने को मिलेगा, तो यह तरीका है यहाँ पर देखने का, अब जब आप इसको blank रखते हैं, इसको मैंने किया copy paste, और इन दोनों को किया comment, जब आप यहाँ पर इसको blank रखते हैं, यह आपने कुछ भी ने दिया इसमें, इसको हटा देता हूँ, क्योंकि नीचे हम यहाँ पर इससे मिल जाएगा output में, तो जब आप इसको blank रखते हैं, तो उस case में देखे क्या होता है, मैंने इसको refresh के, अब टर्मिनल में आते हैं, तो उस case में हमारा यहाँ पर, यह empty dictionary हमें return करके देता है, और अगर square bracket को अगर आप लिखते ही नहीं है, मैंने इसको comment कर दिया, और यहाँ पर, तो यह आपको सब कुछ दे देगा, तो मैंने इसको save कि हुआ है, और इसको वापस से refresh करते हैं, और यहाँ पर अगर आप इसको देखेंगे, यह जितनी यह object से हैं, वो सारे object सब को देता है, dictionary मे one में, यह पहला object two में, दूसरा object three में, यह object, वो object, सब object देता है, तो यह तीन है, कुछ इसमें, जब को ध्यान में रखने है, ओके तो यह हमारा हो गया in bulk, next concept देखते हैं, next concept हमारा है delete का, delete method conveniently is named delete, this method immediately deletes the object and returns the number of objects dated and dictionary with the number of deletion per object type, example के दोर पर जब आपको एक record delete करना हो, तो आप इस तरी के से get करके, उस पर delete लगा देजिए, या फिर आप इन दोनों को एक single line में भी लेख सकते हैं, अगर bulk में delete करना हो, तो आप, you can also delete objects in bulk, every query set has a delete method, which deletes all members of that query set, और आपको लिखना होता है, तो इस तरीके से, filter कीजिए marks 50 तो चीजिए का जिए marks 50 हो सारे delete हो जाएं, अगर आपको सभी को delete करना है, simply all में delete लगा देजिए, यह दिखाता हूँ code में, इस वाले को copy paste करते हैं, यह हमें कहाम आ जाएगा, हमारे आधा आ में लिखना नह इस तरीके से delete करते हैं, PK 18 को, 18 को, 18 लिखिए और यहाँ पर simply delete, इस तरीके से लिखते हैं, बस दो रैन में लिखने का सब्ता है नहीं, एक single line में ही अपका काम हो जाएगा, मैंने इसको save किया, save करने के पास, इसको refresh करते हैं, रिफ्रेस किया, दिखिए हैं, आपर रिफ्रेस करेंगा, 18 नमबर का हमारे record डिलीट हो गया, अगर bulk में record डिलीट करना है, तो उसके लिए आपको उस तरह का query भी लिखना पड़ेगा, तो query के लिखेंगे, लिखेंगे, अगर get लिखेंगे तो एक single object मिलेगा, तो single object ही हमा देखेंगे, तो marks 50 किसका है, 50 है, एक मुझे है, साहिल का दिख रहा है, और एक मुझे यहाँ पर दिख रहा है, अली का, और बस यह दो हमें दिख रहा है, तो यहाँ पर marks, marks equal 50, तो marks equal 50 जिसका जिसका भी है, उसका data हमारे डिलीट हो जाएगा, मैं इसको save किया, save करने के ब मेरा नाम, वह अफिन है कि 50 marks वाला कोई बंदा है, आपको आप दिखेगा, नहीं, तो अगर आपको सभी को डिलीट करना है, तो simply क्या करना है, सभी को डिलीट करने के लिए आपको, यहाँ all यूज करना है, all, all, okay, save कर दिखे, लेकिन मैं आपको यह रन करके नहीं यहाँ मैं से, यह सब कुछ हम लोग लिख रहे है, view function के अंदर में, द्यान रिखेगा, और यह जो बिलीट करता है, उसका data हमें देता है, यहाँ पर, अगर आपने देखा नहीं, दिखाता हूं, देखे, number कितना delete हो रहा है, 2 delete हुआ, 50 marks वाले का, तो 2 यहाँ पर दिखाए रिखे, count call performs a select count behind this scene, example, आप सभी का count करना चाहते है, तो सभी का पहरे निकाल लिए, फिर इसमें count लगा दीजिए, count करके बता देगा कि इसमें कितना data है, number of objects इसमें, कितने हो आपको, बता देगा, तो इसको कुछ लिए देखते हैं, बहुत ही easy है, तो मैं क्या करता हूं, मैं इसको copy paste करता हूं, यह terminal में देखने वाले चीज है, इसको हमने copy paste किया, सभी का data हमने निकाला, और बस यहां पर print कर दालते हैं, यह print कहोँगा student data.count, हमें बटा देगा कि इसके अंदर कितना हमारा number of object से, और print करके हमें दिखा देगा, तो मैंने इसको save किया, save करने के इसको तकरते है, refresh, देखिए हमारे पस कितना data है, एक से लेके 16 तक है, अगर हमने बीच में से किसी को gaib नहीं किया होगा, तो हमारा देखी है, और हमें terminal में कियना दिखाई देता है, terminal में हमें दिखाई देता है, 15, तो बीच में से कोई एक gaib होगा हमने delete किया होगा, इस से में 15 गीनेंगे एक दो तीन एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो तस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा तो exactly 15 हमारे पास number of objects हैं इसलिए count में 15 बता रहा है आपको 16 दिखाई दे रहा है लेकिनि बीच में से कोई एक गायब होगा लेकि दो तीन चार पांच छे साथ आठ हमारा गायब है शीव जैसे यह भ्रमित करेगा आपको तो ध्यान में रखिएगा बाकी हमारे पास यह सारे यह तो मिलेगा ही हमें तो यह हमारा count है शुक्रते हैं comment नेक्स्ट हमारा है explain यह आपको explain करता है आपके query set के execution plan को इसके थुरब decide कर सकते हैं कि कितना expensive है आप आपको अगर analysis करना अपना query तो फिर आपके लिए यह बहतर साबित हो सकता है लेकिन कुछ database में काम करता है कुछ में नहीं करता है कुछ में कुछ output देगा कुछ में कुछ output देगा यह इसका problem है क्या करना होता है आपको इसको examine करने के लिए student.objects.all.explain इस तरह के से लिखना है और यह आपको output देदेगा कुछ एक अलग से format में है तो यह एक हमारा method है जो आपको explain करेगा then हमारे कुछ और methods है जैसे aggregate method है एक then as underscore manager method है then iterator method है तो यह कुछ methods है जो की ज़्यादा useful नहीं है बागी कुछ चीज़े हैं जो हम लोग को अलग से देखने है जैसे aggregate हमें अलग से देखना है बड़ा topic है तो वह हम लोग देखेंग है अभी तक हमारा जो भी concept था वो हमारा यह API का second part आप समझ सकते हैं जिसमें हमने देखा methods that do not return new query sets जिसमें बहुत सारे methods हमने पढ़े हैं जो कि हमें help करेगा SQL समंदित सारे काम करने के लिए Python में से ही यानिकि Django में से ही उमीद करता हूं सारे methods आपके clear हो गया होंगे बाकि जो कुछ बच्चे हों जैसे आप यह 3 देख रहे हैं आपर तो एक तो में aggregate देखना है as manager और iterator यह सारे कभी ने कभी हमें देखने ही हैं आप अगर जल्दी जानना चाहते हैं आप documentation पढ़ सकते हैं इसका यह पर Google में search कर सकते हैं बाकि वक्त आने अपर तो मैं बताऊंगा ही थैंक्स वासिंग